नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AKTM education YouTube channel पर। दोस्तों, अगर आप d pharma यानी कि diploma in Pharmacy का कोर्स करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम D Pharma course के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन यानी कि पूरी जानकारी को देखने वाले हैं। बस आपको वीडियो को एंड तक जरूर देखना है, इसके बाद आपको कोई भी दूसरा वीडियो नहीं देखना पड़ेगा, ये मेरी गारंटी है। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो दोस्तों, D Pharma course के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन को मैंने अलग-अलग पॉइंट में लिखा है। सारे पॉइंट मैं आपको समझाऊंगा, बस आपको वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखना है ताकि बाद में आपको कोई भी डाउट ना रहे। और हाँ दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें, वीडियो को शेयर भी करें और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए देखते हैं। तो दोस्तों, हमारा फर्स्ट पॉइंट है कि अबाउट द कोर्स, यानी कि यह कोर्स आखिर है क्या। जैसा कि इस कोर्स के नाम से आप समझ सकते हैं, इस कोर्स का नाम है diploma in Pharmacy. ये एक डिप्लोमा कोर्स है जो कि आपको pharmacy की फील्ड में करवाया जाता है, यानी कि pharmacy या जो आपकी मेडिसिन की फील्ड है उससे रिलेटेड ये आप आपका एक डिप्लोमा है जो कि आजकल के टाइम में, प्रेजेंट टाइम में बहुत ही फेमस और बहुत ही पॉपुलर डिप्लोमा कोर्स माना जाता है। अगर बात करते हैं इस कोर्स के ड्यूरेशन के बारे में, तो ये जनरली एक टू इयर्स का कोर्स है जो कि फोर सेमेस्टर में आपका रहता है, यानी कि एक ईयर में आपके दो सेमेस्टर रहते हैं और दो साल में आपके टोटल चार सेमेस्टर यहाँ पर रहते हैं। अगर बात करते हैं कि इस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए आपके पास क्या योग्यता होनी चाहिए, तो अगर आपने अपना इंटरमीडिएट यानी कि ट्वेल्थ कंप्लीट कर लिया है साइंस स्ट्रीम के साथ में, चाहे आपके पास फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ हो, चाहे आपके पास फिजिक्स केमिस्ट्री बायो हो, आप इस कोर्स को कर सकते हैं। बस आपके पास ट्वेल्थ में साइंस स्ट्रीम होनी चाहिए। इसके अलावा बात करते हैं इसके एडमिशन प्रोसेस के बारे में, तो दोस्तों इसका जो एडमिशन है वो दो तीन तरीकों से होता है। पहले आप एक एंट्रेंस एग्जाम देते हैं, एंट्रेंस एग्जाम के बाद जैसे आपके मार्क्स आते हैं उसके बाद आपकी काउंसलिंग होती है और उसके बाद आपको एडमिशन मिल जाता है। दूसरा, आपके जैसे भी ट्वेल्थ में मार्क्स रहते हैं उसी के अनुसार भी आपको एडमिशन मिलता है। तो अलग अलग जगह एडमिशन की अलग अलग जो है प्रक्रिया होती है। इसके अलावा बात करते हैं कॉलेजेस को लेकर के, तो गवर्नमेंट कॉलेज भी आपको मिल जाएंगे, जो भी आपका स्टेट है उसके अंदर आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएंगे। इसके अलावा ढेर सारे प्राइवेट कॉलेज भी आपको मिल जाएंगे और इसके अलावा जो गवर्नमेंट के एडेड कॉलेज होते हैं या सेमी गवर्नमेंट कॉलेज होते हैं वो भी यहाँ पर आपको मिल जाएंगे और काफ़ी सारी यूनिवर्सिटी भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। बात करते हैं इस कोर्स की फ़ीस को लेकर के, तो इस कोर्स की फ़ीस जो है मैं पहले ही बता देता हूँ कि college to college fees change होती रहती है, लेकिन अगर आप एक आइडिया लें तो सरकारी कॉलेज में फ़ीस यहाँ पर कम रहती है जबकि प्राइवेट कॉलेज में फ़ीस आपकी ज़्यादा रहती है। तो दस हज़ार रुपये साल से लेकर के एक लाख रुपये पर ईयर तक आपकी फीस हो सकती है। डिपेंड ये करता है कि आप कौन से कॉलेज में स्टडी यहाँ पर कर रहे हैं। अब दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं स्कॉलरशिप को लेकर के, तो दोस्तों स्कॉलरशिप आपको D Pharma course के दौरान मिल जाती है। आपको जो गवर्नमेंट होती है आपके स्टेट की या सेंट्रल गवर्नमेंट होती है वो भी स्कॉलरशिप देती है। इसके अलावा काफ़ी सारे प्राइवेट कॉलेज और प्राइवेट कंपनियां भी आपको स्कॉलरशिप देती हैं और कुछ अदर स्कॉलरशिप भी आपको मिल जाती हैं। जब आप कोर्स को पढ़ाई शुरू करेंगे तो फिर आपको इसके बारे में पता लग जाएगा। बात करते हैं कि इस कोर्स को करने के बाद में आप कितनी सैलरी कमा सकते हैं।
दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था कि कॉलेज की फ़ीस भी यहाँ पर कॉलेज टू कॉलेज चेंज होती रहती है, इसी प्रकार सैलरी भी आपकी कॉलेज टू कॉलेज और जैसी आपकी परफॉर्मेंस रहेगी उसके अनुसार चेंज होती रहती है। हालांकि अगर एक एवरेज देखा जाए तो दस हज़ार रुपये से लेकर के पच्चीस हज़ार रुपये तक पर मंथ आप शुरुआत में कमा सकते हैं। हालांकि आप इससे ज़्यादा भी कमा सकते हैं, ये डिपेंड करेगा कि आपकी कंडीशन वहाँ पर कैसी है। इसके अलावा बात करते हैं कि d pharma का कोर्स अगर आपने कंप्लीट कर लिया है या करने के बाद में आप आगे क्या कर सकते हैं, तो मेनली आपके पास तीन ऑप्शन यहाँ पर आते हैं। पहला ऑप्शन आपका आता है जॉब, सेकंड ऑप्शन आपका आता है कि आगे आप और पढ़ाई करें, और तीसरा एक और ऑप्शन आपके पास आता है। बात करते हैं जॉब को लेकर के। तो दोस्तों अगर हम बात करें जॉब की, तो जॉब आप d pharma करने के बाद गवर्नमेंट फील्ड में भी कर सकते हैं, आप प्राइवेट फील्ड में भी जॉब कर सकते हैं और अदर फील्ड में भी जॉब आप कर सकते हैं। गवर्नमेंट काफ़ी टाइम टू टाइम अपनी नोटिफिकेशन निकालती है जहां पर वो d pharma के जो स्टूडेंट होते हैं उनकी भर्ती करती है। प्राइवेट फील्ड में आप बड़ी बड़ी जो मेडिसिन की कंपनी होती है, इंडस्ट्री होती हैं, वहाँ पर जॉब आप आसानी से पा सकते हैं। इसके अलावा अगर आप और आगे पढ़ाई करना चाहते हैं तो आपके पास बी Pharma करने का ऑप्शन रहता है। d pharma करने के बाद आप में आपको d pharma का सेकेंड ईयर में डायरेक्ट एडमिशन मिल जाता है। इसके अलावा उसके बाद आप एम Pharma कर सकते हैं और इसके अलावा कोई अगर आप अदर ग्रेजुएशन कोर्स करना चाहें तो वो कोर्स भी आप कर सकते हैं। एक और आपके पास ऑप्शन आता है जो कि रहता है सेल्फ एम्प्लॉयमेंट को लेकर के। आप d pharma करने के बाद में आप खुद का अपना मेडिकल स्टोर या मेडिसिन की शॉप खोल सकते हैं। इसके अलावा आप अपना मेडिकल की फील्ड में कोई बिजनेस भी शुरू कर सकते हैं अगर आप करना चाहें। इसके अलावा एक एंटरप्रेन्योरशिप जो होती है, यानी कि आप एक एंटरप्रेन्योर भी बन सकते हैं और खुद का कोई अच्छा काम स्टार्ट यहाँ पर कर सकते हैं। दोस्तों लास्ट में बात करते हैं कि इस कोर्स के दौरान आपको क्या-क्या पढ़ना रहता है, यानी कि इसका सिलेबस क्या है, कोर्स और स्टडी की फील्ड क्या है। तो इसमें आपको जो है फार्मास्यूटिक्स पढ़नी पड़ती है, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री हो गया आपका, फार्माकोग्नोसी हो गया, बायोकेमिस्ट्री हो गया, क्लिनिकल पैथोलॉजी आपका हो गया, human anatomy, physiology, health education, pharmacology, toxicology, drug store management, hospital and clinical pharmacy. ये कुछ सब्जेक्ट मैंने आपको बताए हैं। हालांकि इतना मान के चलिए कि आपको pharmacy की फील्ड में, मेडिसिन की फील्ड में मेनली यहाँ पर अपनी पढ़ाई को कंप्लीट करना रहता है।
तो दोस्तों यहाँ पर जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी सारी मैंने इस वीडियो में कवर कर दी हैं, लेकिन अगर आपको अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे Instagram और Telegram चैनल के लिंक मौजूद हैं, आप वहाँ पर भी हमको फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को जरूर शेयर करें। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।